Hello kids, welcome to Ritu ma'am's online class. बच्चों, आज हम आपकी कक्षा तीसरी की हिंदी की पाठ्यपुस्तक झिलमिल के पाठ चौदह है यह मेरा हरियाणा का अभ्यास करेंगे। तो सबसे पहले आइए शब्दों के अर्थ जानें। सबसे पहला देखो क्या है, उपदेश। उपदेश का अर्थ होता है शिक्षा या फिर सीख। अगला है खेत कमाना। खेत कमाना का अर्थ होता है खेत में काम करना। छोरे। छोरे का अर्थ क्या होता है? लड़के। लड़के को हरियाणवी में छोरे कहते हैं। यह है नीर। नीर का अर्थ होता है पानी या जल। पनघट। पनघट का अर्थ होता है पानी भरने का स्थान। पेचों वाली। पेचों वाली का अर्थ क्या होता है? इसका अर्थ होता है पगड़ी के घुमावदार मोड़। पढ़ा है ना कविता में, क्या है वह पंक्ति? सिर पर पगड़ी पेचों वाली, सीधा सादा बाणा, है ना? तो पगड़ी पेचों वाली। अगला है बाणा। बाणा मतलब पहनावा। सीधा सादा बाणा मतलब सीधा सादा पहनावा। अब है मुंडासा। मुंडासा क्या? सिर के चारों ओर लपेटा जाने वाला कपड़ा, उसे मुंडासा कहते हैं। जैसे कपड़ा लपेट लेते हैं ना सिर के चारों ओर। वेश। वेश मतलब वस्त्र या कपड़े। हट्टे कट्टे। हट्टे कट्टे का अर्थ होता है मजबूत शरीर वाले या फिर हष्ट पुष्ट। चलिए अब शब्दों के अर्थ हो गए हैं। इसके बाद करते हैं नंबर दो कविता से, इसमें प्रश्न दिए गए हैं, उनके उत्तर करेंगे। पहला प्रश्न, हरियाणा के लोगों को हट्टा कट्टा क्यों कहा गया है? क्यों कहा गया है बताइए? क्योंकि यहाँ के लोग लंबे चौड़े और मजबूत शरीर वाले होते हैं ना, तो उसी को लिखेंगे उत्तर में। कैसे देखो, हरियाणा के लोगों को हट्टा कट्टा इसलिए कहा गया है क्योंकि यहाँ के लोग लंबे चौड़े व मजबूत शरीर वाले होते हैं। अगला प्रश्न नंबर ख, हरियाणा के लोगों का पहनावा कैसा है? कैसा है बताइए? सीधा सादा बाणा, पढ़ा है ना कविता में, तो कैसा है? सीधा सादा। लिखेंगे हरियाणा के लोगों का पहनावा सीधा सादा है। ठीक है। अगला प्रश्न नंबर ग, कविता में किन वीरों की बात कही गई है? किन वीरों की कही गई है? वह पंक्ति याद है ना आपको? भीम बली से वीरों वाला, अर्जुन के से तीरों वाला, है ना? तो किन किन वीरों की बात कही गई है? भीम और अर्जुन जैसे वीरों की। तो लिखेंगे उत्तर में, कविता में भीम अर्जुन जैसे वीरों की बात कही गई है। ठीक है, चलिए अगला नंबर तीन, आपकी बात। देखिए नंबर क, आप भोजन में क्या-क्या चीज़ें लेते हैं? तो जो आप लेते हैं वह लिखना है, जैसे सब्जी, रोटी, दूध, दही या कुछ भी जो आप खाने में लेते हैं वो आप यहाँ पर लिखेंगे। ठीक है बच्चों। अगला प्रश्न नंबर ख, आपके घर में पीने का पानी कहाँ से आता है? जहाँ से भी आपके घर में पीने का पानी आए आपको वह लिखना है यहाँ पर। जैसे मैंने लिखा है उदाहरण के तौर पर हैंडपंप से या फिर सरकारी पाइपलाइन से या फिर समरसेबल से, कहीं से भी जहाँ से आपका घर का पानी आता है पीने का, वो आप यहाँ पर लिखेंगे। ठीक है बच्चों। अगला प्रश्न, आपके माता-पिता कौन-कौन से काम करते हैं? आपके माता-पिता जो जो काम करते हैं वह आपको यहाँ लिखना है। जैसे खेती-बाड़ी करते हैं या फिर आपके माता-पिता किसी और व्यवसाय में हैं, डॉक्टर है या फिर टीचर हैं, अध्यापक हैं या फिर डाकिया हैं, सफाई कर्मचारी हैं या फिर पोस्टमैन हैं। पोस्टमैन मतलब डाकिया, हिंदी में डाकिया कहेंगे। और कुछ भी जो आपके माता-पिता काम करते हैं ना, आपको वो काम लिखना है यहाँ पर। ठीक है बच्चों। चलिए अगले पृष्ठ पर चलते हैं। देखिए पेज नंबर 79, उनासी, इसमें नंबर चार कविता से आगे यहाँ पर नंबर कै पर दिया हुआ है, अपने घर के बड़े बुजुर्गों से पता करें और बताएं। क्या पता करें और बताएं? देखिए पहला, गीता का उपदेश किसने व कहाँ दिया था? यह आपको अपने बड़े बुजुर्गों से पता भी करना है और यहाँ मैंने लिख भी दिया है। देखिए मैं भी बताती हूँ आपको कि गीता का उपदेश भगवान श्री कृष्ण ने अर्जुन को कुरुक्षेत्र में दिया था। ठीक है, इसका उत्तर मैंने यहाँ पर लिखा है। अगला है, हरियाणा का नाम हरियाणा कैसे पड़ा? देखो हरियाणा का क्या अर्थ है? हरियाणा का अर्थ बनता है हरि का आना। ठीक है, और हरि कौन? भगवान श्री कृष्ण। तो इसीलिए यहाँ का नाम हरियाणा पड़ा, हरियाणा का नाम। तो उत्तर में लिखेंगे, देखिए यहाँ पर मैंने इसका उत्तर लिखा है नंबर सेकंड का, हरियाणा का अर्थ है हरि का आना, अर्थात भगवान श्री कृष्ण के आने पर हरियाणा का नाम हरियाणा पड़ा। ठीक है, अगला है नंबर तीन, आपके गांव या शहर का नाम क्या है? यह नाम कैसे पड़ा? तो आपको अपने गांव या शहर का नाम लिखना है और यह बताना है कि वह नाम आपका आपको अपने गांव या शहर का नाम लिखना है और यह बताना है कि यह नाम कैसे पड़ा। आपके गांव या शहर का जो भी नाम है उसका नाम वह कैसे पड़ा, ठीक है। चलिए प्रश्न नंबर ख, सोच कर बताएं। ये आपको सोच कर बताना है कि कौन कैसे हैं, हरियाणा के लोग कैसे हैं। जैसे कि कविता में भी पढ़ा है आपने, हट्टे कट्टे हैं ना, तो हट्टे कट्टे हैं। और जो आप सोचें वो आप यहाँ पर भी लिखते हैं, जो आपने सोचा है कि कैसे है हरियाणा के लोग। हरियाणा की स्त्रियां कैसी हैं, मैंने लिखा है बहादुर व घाघरे घूंघट वाली और मेहनती। तो आप भी जो सोचें, जो आपके माइंड में आए कि हाँ ऐसी है हरियाणा की स्त्रियां, वो आप यहाँ पर लिख देना। अगला है हरियाणा के वीर। हरियाणा के वीर भीम व अर्जुन जैसे हैं। और आप अपना भी ऑप्शन यहाँ लिख सकते हैं, जो आप सोचें वो आप यहाँ लिख सकते हैं। हरियाणा का भोजन दूध दही, कहते हैं ना दूध दही का खाना, तो हरियाणा का भोजन दूध दही। तो चलिए बच्चों अगला करते हैं नंबर पाँच, पंक्तियां पूरी करें। अब देखिए ये पंक्तियां पूरी करनी है, कविता तो पढ़ी ही है सभी ने, है ना। तो यहाँ पर क्या है, हरी भरी, आगे क्या आएगा देखो याद करो, हरी भरी हरियाली वाला, और यहाँ पर क्या, कौन सी डाली वाला, फल फूलों की डाली वाला। आया ना याद, हरी भरी हरियाली वाला फल फूलों की डाली वाला। तो यहाँ लिखेंगे हरियाली वाला फल फूलों की, फल फूलों की डाली वाला हमने यहाँ लिख दिया। चलिए अब अगला ख, मर्द मुछैल, आगे क्या याद करो, मर्द मुछैल यहाँ के छोरे, आगे गले तबीजी काले डोरे, मर्द मुछैल यहाँ के छोरे गले तबीजी काले डोरे। अब यहाँ लिखेंगे, देखिए लिख दिया गले तबीजी। अगला नंबर ग, भीम बली से क्या आएगा, भीम बली से वीरों वाला, और आगे कौन से तीरों वाला, अर्जुन के से तीरों वाला, भीम बली से वीरों वाला अर्जुन के से तीरों वाला, है ना, वो हम यहाँ पर लिख देंगे। देखिए लिख दिया, इस तरीके से लिखना है। अगला है नंबर छः, सुने बोलें और लिखें। देखो यहाँ है तबीजी, इसको आपको मेरे पीछे पीछे बोलना है और यहाँ सामने जो ये शब्द दिए हुए हैं सेम वही शब्द आपको सामने लिखना है। तबीजी, जैसे ये लिखा हुआ है मैंने तबीजी, ऐसे ही लिखना है। पगड़ी, ठीक है, छोरे, गाम, टूम, गठड़ी, घीलड़ी, कणक, ताऊ। चलिए अगले पृष्ठ पर पेज नंबर अस्सी देखिए नंबर सात, भाषा की बात। इसमें नंबर क्या है, समझें और लिखें। देखिए इन्हों पेज नंबर 80 नंबर सात, भाषा की बात। इसमें नंबर क, समझें और लिखें। देखिए, समझना है कि ये किस तरीके से लिखे हुए हैं। हरी भरी, हरी के साथ भरी लिखा हुआ है। कविता में पढ़ा होगा आपने, हरी भरी हरियाली वाला, ये दोनों शब्द साथ में इस्तेमाल हुए हैं। ठीक है, तो फल के साथ क्या आया था? फल फूलों, यहाँ लिखेंगे फूलों। देखिए ये लिख दिया। इसके बाद हट्टे, हट्टे के बाद यहाँ क्या आएगा? कट्टे था ना, हट्टे कट्टे लोग यहाँ के, तो यहाँ हट्टे के साथ लिखा जाएगा कट्टे। हो गया। अगला मर्द, मर्द के साथ क्या था? कविता याद करो, मर्द मुछैल यहाँ के छोरे, है ना, तो मर्द के साथ मुछैल, ये लिख दिया यहाँ पर। अगला है सीधा, सीधा के साथ क्या था? देखो पंक्ति याद करो, जिस पंक्ति में सीधा लिखा हुआ है, सीधा सादा बाणा, है ना, तो सीधा के साथ था सादा, यहाँ लिखेंगे, ये भी हो गया। अगला देखिए नंबर ख, बोले और लिखें। अर्जुन शब्द में जो ये ऊपर र लगा हुआ है वो आधा र के रूप में बोला जाता है, इसे शिरोरेखा पर लिखा जाता है। इसे अर्जुन ने बोलकर अर्जुन बोलें। ठीक है, कई बच्चे क्या है इस र को पूरा र पढ़ते हैं, तो पूरा र नहीं पढ़ना। नीचे ऐसे ही कुछ शब्द दिए गए हैं, इन्हें सही बोलें और लिखें। देखो बच्चों, इसको कैसे पढ़ेंगे? इसको अधिकतर बच्चे ऐसे पढ़ते होंगे, मरद, मरद, है ना, इसको र पढ़ लेते होंगे पूरा, पर ये पूरा र नहीं होता, इसकी पूरी र की आवाज़ नहीं आती। इसको पढ़ेंगे मर्द, ठीक है, आधा र बोलते हैं, आधे र की ही आवाज़ आएगी। मर्द, मेरे पीछे पीछे बोलेंगे मर्द। और यहाँ पर आपको ये लिखने भी है जिस तरीके से मैंने लिखे हुए हैं। देखिए ये है च र चा, चर्चा, बोलेंगे चर्चा। ये है कर्म, कर्म नहीं पढ़ेंगे इसको, पढ़ेंगे कर्म। ये है अर्थ, बोलिए अर्थ। और ये है कर्ण, क्या बोलेंगे इसे? कर्ण। अगला है देखिए कार्य, क्या है? कार्य। और ये है वर्ष, क्या? वर्ष। दर्द, फिर से दर्द। ये है मर्म, फिर से मर्म। देखिए ये है धर्म, क्या है? धर्म। ठीक है, इनको पढ़ के प्रैक्टिस करनी है।
नंबर ग, हरियाणा एक राज्य का नाम है। कविता में इसी तरह अनेक व्यक्तियों, वस्तुओं के नाम आए हैं, उन्हें चुनकर नीचे लिखे। तो देखो, व्यक्तियों के कौन कौन से नाम आए थे? भीम और अर्जुन। और वस्तुओं के फल, फूल, दूध, दही, पगड़ी, तबीजी, घाघरा। ठीक है, ये सभी नाम है। और आपको मालूम है नाम क्या होता है? नाम संज्ञा होती है। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान आदि के नाम को संज्ञा कहते हैं, है ना। देखो ये नाम लिखे हुए ना सभी, ये सभी संज्ञा भी कहलाते हैं। तो यहाँ पर हमारे पाठ का अभ्यास हो गया कंप्लीट। अभ्यास की अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। आज के लिए इतना ही काफ़ी है। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।